एक small family है और एक luxury segment में कोई property सर्च कर रहे हैं द्वार का expressway में तो एक property आज जो मैं आपके लेकर के आया हूँ बहुत ही beautiful property है two bedroom flat रहने वाला है बिल्डर की बात कर ले तो इनका एक successful project sector 111 में है पुरी diplomatic grains के नाम से और ये जो second project है पुरी का emerald way के नाम से sector 104 बैंगोन द्वार के expressway में ये property आपकी located है अगर हम बात करें इस segment की तो ये luxury segment के अंदर आता है size है इसका 1550 square feet का इसके अंदर तीन sizes है एक है 1700 square feet का two bedroom servant वो थोड़ा सा बड़ा है ये जो है 1550 square feet का two bedroom थोड़ा छोटा है इसके बाद जो size आता है वो आता है हमारा 2450 square feet का उसका जो है price उसकी जानकारी के लिए आप हमें नीचे call कर दीजेगा हम बता देंगे वो three bedroom servant का layout है ये जो layout मैं आज आपको दिखा रहा हूँ इसके अभी हम living dining area में है प्रोजेक्ट का elevation भी मैं आपको बाहर से दिखा अगर बात कर लिए इस प्रोजेक्ट की तो अगर हम compare करते हैं उन द्वार के एक्स प्रोजेक्ट में जो भी आसवास जो प्रोजेक्ट है लाइक सापूर जी पॉलों जी उसमें जो size 1360 square feet वाला उसका प्राइज भी आज की डेट में क्रोड़ 85 लाक रुपे का है जो प्राइज है यह इसको वर्थ करता है क्योंकि सूपर लग्जरी प्रोजेक्ट है बहुत अमेजिंग प्रोजेक्ट है काफी स्पेश्य यह फ्लैट है इसकी लोकेशन बहुत अच्छी है बेंग ऑन द्वार के एक स्परस बेद में स्मौल फैमली के लिए बहुत अच्छा फोर ओन द्वार का एक्सप्रस वे बहुत ही लगजरी प्रोड़क्ट है अगर इसके बारे में आपको पता होगा इनका एक सकस्पुल प्रोड़क्ट सेक्टर 111 में है पुरी डैप्लोमेटिक के नाम से सूपर लगजरी प्रोड़क्ट है इसका यह सुमिकपूल एरिया आप देख सकते हैं लगजरी प्रोड़क्ट है तो आप देख सकते हैं कितना यह ब्यूटिफुल लग रहा होगा इसके अंदर आपको मिलती है तीन लिफ्ट दो पैसेंजर लिफ्ट मिल जाती है एक मिलती आपको इसमें सर्वेस लिफ्ट ग्रैंड इंटरी आपको यह मिल लाइनिंग प्रॉपर लग जाएगा स्पेशिस फ्लाइट रहने वाला है 1550 स्केर फिट का और इसके ठीक सामने यह मेरे किचन रहने वाला है पूरी जो बिल्डर है आपको पता है काफी बढ़िया बिल्डर है चीक है जी इसका जो किचन है आप देख सकते हैं स्पेशिस किचन है जो बिल्डर ने खुदी कमेट करा था वो सारा काम करा कि दिया हुआ है चिमनी हॉब लगा के दिया है वुड़व कंप्लीट किया हुआ है यूटिलिटी बैलकनी की बात कर लेते हैं व्यार्वी सिस्टम इसके अंदर एक यूनिट से सारे एसी कंट्रोल होते हैं इस तरफ अगर आप आना चाहें देखना चाहें यह बड़ी बैलकनी रहेगी आपकी यह जो हमारा नीचे कलब आउस आपको दिख रहा होगा पर यह बिल्कुल इस प्रोजेक्ट के नीचे बिल्कुल आपको दिखेगा लाफ साइड में मेरे सुमिंग पूल दिख जाएग से काफी प्रीमियम सुसाइटी है आपकी पूरी अम्राड बे अब मैं दिखाता हूं उसके एक एक करके आपको बेडरूम साइज और वाश्रूम साइज आई इसमें आपको जैसे मैंने बताया वियार वी लगावा है तो एसी अंदर लगावा यह वियार वी से कनेक्टेड आपका इस तरफ लेट साइड में हमारा एक सिंगल बेडरूम है जिसका साइज में बात कर लूँ दस भाई ग्यारा का यह बेडरूम साइज है यह बेसिकली किट और सेव्टी परपस से यहां पर वैलकनी नहीं दीवी यह आप देख सकते हैं वेंटिलेशन के लिए आपका इस सारी आपके कोलर ब्रैंड की फिटिंग्स दीवी है सारी ब्रैंडड फिटिंग्स है गीजर भी लगावा है डेटे नो मोबिल फ्लाट है बेचिकली और प्राइस भी बहुत अमेजिंग है आपको में लास्ट में प्राइस बता दूँगा अभी इसका मास्टर लेफ्ट साइड में हमारे वाश्रों रहने वाला है यह आप इसका साइज देख पाएंगे काफी अमेजिंग साइज हो गया इसके साथ में एडिशनल एक बैलकनी है जो अगेन हमारी कलब हाउस विमिंग पूल को फेस करती है यह हमारा जो है इस तरफ जो हमारा पार्ट है साथ फेसिंग का यह बैलकनी है हमारी प्रॉपर इस तरफ दूप आएगी है हमारे इस बैलकनी के अंदर और यह प्रॉपर्टी इसकी लोकेशन बहुत अच्छी है इस से कंपेर करते हैं अगर हम 2BHK की प्रॉपर्टी तो मेरे को नहीं लगता शापूर जी पॉलों जी भ बहुत रिजनेवल है दो करोड़ शे लाकर पेज इसकी दिमांड रहने वाली है अब आपको लगेगा कि नहीं 2BHK है तो डिपेंड करता है बिल्टर कौन है क्या लोकेशन है क्या साइज है तो यह जो प्रॉड़क्ट है बहुत अमेजिंग है इस पर आप विजिट करोग और सबसे पहले आप सभी को जनमास्तमी की हार्दिक सुपकामनाय मिलते हैं नेक्स वीडियो में थेंक्यू सो मच बाई बाई